दोस्तों, क्या हर चुनाव मोदी के ऊपर ही लड़ा जाएगा? क्या BJP में सिर्फ और सिर्फ मोदी ही मुद्दा बनकर रह जाएंगे? देश की जनता का क्या होगा, देश की जनता के मुद्दे क्या होंगे, इस पर चर्चा करने की बजाय मोदी के परिवार और मोदी का बयान पर चर्चा हो रहा है कि मोदी जी का परिवार 140 करोड़ देशवासी है, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ये बात कह दी है, इसलिए 140 करोड़ देशवासी उनका परिवार हो गए हैं, क्योंकि प्रधानमंत्री के पास कोई परिवार है ही नहीं, वो किसके पास जाए। अभी बीते दिनों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कह रहे हैं कि मैं भी देखता हूं कि लोग साल भर में कामकाज करके बिहार जाते हैं, यूपी जाते हैं, वहां के लोग अपने परिवार वालों से मिलते जुलते हैं, छठ मनाने जाते हैं, पूजा करने जाते हैं, होली दिवाली पर जाते हैं, क्योंकि उनका परिवार है। मेरा तो आप सब परिवार है, 140 करोड़ देशवासी ही मेरा परिवार है, मेरे पास तो कोई परिवार नहीं है। मोदी जी, यहां पर मैं आपको टोकना चाहूंगी, क्या वाकई आपके पास परिवार नहीं है? ये जो पांच भाई बहन है, ये कौन है फिर? आगे आपको दोस्तों ये भी बताऊंगी कि उनके सगे भाई ने परिवार पर किस तरीके से बयान दिया है, आपको ये भी बताऊंगी कि क्या कुछ कहा है। लेकिन उससे पहले मेरा एक सवाल है दोस्तों आप सभी से, परिवार का मतलब क्या होता है? क्या होता है परिवार का मतलब? परिवार का मतलब यही होता है ना, माँ बाप, भाई बहन, चाचा ताऊ, नाना नानी, दादा दादी, यही सारे परिवार होते हैं। या कोई एक्स्ट्रा कुछ उनमें जड़ाऊ होता है परिवार में कि कोई परिवार का सदस्य, उनमें कुछ जड़ाऊ चीजें हैं, वही उसी को हम परिवार कह सकते हैं, अन्यथा कोई जो है भाई बहन ये सब परिवार की कैटेगरी में नहीं आते हैं। जब मोदी जी के पास मोदी जी की माँ थी तो वो जाते थे, कैमरा वैमरा बहुत सारा जाता था, फोटो वोटो भी खिंचाया जाता था, आज मोदी जी माँ से मिले, सब मिलके ट्वीट भी करता था, जानकारी भी दिया जाता था मोदी जी ने माँ से मुलाकात की है। गोदी मीडिया खबर भी एक दो घंटे तक चलाते रहता था। लेकिन अब उनकी माँ नहीं है और लालू यादव ने परिवार को लेकर उन पर कटाक्ष किया कि मोदी के पास तो परिवार है ही नहीं, परिवार का वो मतलब क्या समझेंगे, क्योंकि वो असली हिंदू भी नहीं है। क्योंकि अगर मोदी जी हिंदू होते तो वो बाल दाढ़ी कटवाते माँ के मरने के बाद, लेकिन मोदी जी ने ऐसा किया नहीं। और फिर मोदी जी इसी बात पर पलटवार करते हुए बुरी तरीके से अब फंसते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि उनके पास पूरा भरा पूरा परिवार है। हाँ, ये बात अलग है कि वो नहीं जाते हैं अपने परिवार से मिलने। दोस्तों, मेरे पास भी परिवार है, मेरे भी भाई बहन हैं, मेरे भी माँ बाप हैं, तो क्या वो परिवार नहीं कहलाएंगे? क्या भाई बहन परिवार नहीं होता? होता है ना, अमूमन तो सबके होते हैं भाई बहन। अगर जिनके पास माँ बाप नहीं है उनके भाई बहन है, वो उनके साथ जाकर मिलते जुलते हैं। लेकिन प्रधानमंत्री हर बार मैं चौकीदार, मैं मोदी का परिवार, ऐसे ही नारे देकर मुद्दे से भटकाने की कोशिश करते हैं। अरे आप देश के प्रधानमंत्री हैं, आप अपना रोना अपना दुखड़ा बाद में गाइएगा। आपको जनता किस लिए चुना है, किस लिए चुन रही है?
कुर्सी पर किस लिए बैठाया है? आप देश का विकास करें, देश के लोगों की समस्याओं को दूर करें, उन्हें रोजगार दें, बेरोजगारी कम करें, महंगाई से निजात दे, विकास करें, देश की तरक्की करें। इसी के लिए आप सत्ता पर बैठे हैं ना? या अपना रोना अपना दुखड़ा गाने के लिए बैठे हैं कि मेरा परिवार नहीं है तो मुझ पर कटाक्ष किया जा रहा है, मेरा परिवार इस देश के 140 करोड़ लोग हैं, इस बेसिस पर चुनाव लड़ा जाएगा। अब ये मोदी मोदी का मुद्दा बन जाएगा इस देश के लिए चुनावी मुद्दा, मेरे समझ से बाहर है दोस्तों। लेकिन आपको ये बता दूं कि मोदी जी के जो भैया है, सगे भैया, छोटे भाई, दो साल छोटे, वो क्या कह रहे हैं, वो किस तरीके से, हालांकि वीडियो पुरानी है लेकिन मोदी जी को लेकर वो ये कहते हुए नजर आ रहे हैं कि मोदी जी, आप खुद इनकी वीडियो, मैं वीडियो सुनाऊंगी कि वो क्या कह रहे हैं। इस वीडियो को श्रीनिवास की तरफ से लिख रहे हैं कि मोदी जी परिवार के साथ कैसे थे। कांग्रेस ने ये वीडियो शेयर किया, लिखा है कि जब मोदी जी के भाई ने बताया मोदी परिवार के साथ कैसे थे, उनका किसी के साथ मिलना जुलना उठना बैठना था ही नहीं, वो मिलते जुलते थे ही नहीं अपने परिवार से। आपके पास मोदी जी परिवार है, आप ये रोना ये दुखड़ा मत लोगों को गाइए, मत देश की जनता को भटकाइए, मुद्दों पर बात कीजिए। जनता मुद्दों पर बात करना चाहती है, लेकिन आप बार बार चौकीदार तो कभी परिवार, ये सब लाकर घुमाने की कोशिश करते हैं। अरे भाई, 140 करोड़ देश की देश की आवाम को सिर्फ और सिर्फ देश में रोजगार, महंगाई, अच्छा शिक्षा, नौकरी, ये सब चाहिए। मोदी का परिवार बनने में किसी को इंटरेस्ट नहीं होगा कि हाँ मोदी जी का परिवार क्या है क्या नहीं है। आप देखिए, अब मैं आपको उनके परिवार की एक एक डिटेल बताती हूँ। मोदी जी के भाई बहन कितने हैं, मोदी जी का परिवार में कौन कौन है। इससे पहले भी आपको याद होगा दोस्तों, मोदी जी के खुद के भाई मोदी जी के खिलाफ जंतर मंतर पर प्रदर्शन करते हुए नजर आए हैं, लेकिन मजाल हो कि मीडिया इस पर खबर दिखाए, बताए कि मोदी जी का परिवार है, उनके पांच भाई बहन हैं। नहीं। देखिए, ईटीवी भारत जो है एक खबर शेयर करता है मोदी जी का, मैं कौन सा घर लौटूं। मोदी जी बेतिया में ये बात कह रहे थे कि मैं कौन सा घर लौटूं, मेरे पास तो कोई घर परिवार है ही नहीं। बिहार के बेतिया में जनसभा को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री भावुक हो गए। उन्होंने बिहार वासियों को लेकर कहा कि दिवाली छठ में बिहार के लोग घर लौटते हैं, लेकिन मेरा तो कोई परिवार है ही नहीं, तो मैं किसके पास लौटूं? मेरा कोई घर ही नहीं जहां मैं लौट सकूं। मेरा पूरा परिवार ही भारत है और मैं उनके लिए काम करता हूं, वो मेरा परिवार है। ये सब कुछ मोदी जी बेतिया के अंदर कहते हुए नजर आए। लेकिन सच्चाई क्या है, तो चलिए आपको दिखाती हूं कि मोदी के परिवार में कितने लोग हैं। जी हाँ, मोदी के परिवार में पांच भाई और एक बहन है, लेकिन फिर भी मोदी जी कहते हैं मेरे पास परिवार नहीं है। अरे कम से कम परिवार को लेकर तो सत्य बोलिए मोदी जी। चलिए, आप इतनी सारी कहानियां बताते हैं, इतनी कहा, सारी कहानियां सुनाते हैं, झोला लेकर चलता था, चाय बेचता था, बहुत सारी कहानियां आपके पास, लेकिन एक सत्य ये भी है कि आपके पास चार भाई एक बहन है।
पांच भाई, माफ कीजिएगा, पांच भाई एक बहन है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मां हीराबा का जो निधन हुआ था दोस्तों, उसको लेकर तब अमर उजाला ने एक खबर छापी थी कि किस तरीके से जो है प्रधानमंत्री की मां जो है उनके कितने बच्चे हैं, मां के अंतिम संस्कार में किस किस ने भाग लिया। इस दौरान PM Modi के साथ उनके सगे भाई मौजूद रहे। तो कौन कौन है आपको बता दें दोस्तों कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो हैं उनके पांच भाई हैं और एक बहन है। छह भाई बहन है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। दामोदर दास मोदी की शादी हीरा बहन के साथ हुई थी। दोनों सबसे बड़े बेटे इस तरीके से जो है इन्होंने पूरा जानकारी दिया है कि पीएम नरेंद्र मोदी से छोटे भाई है प्रहलाद मोदी, फिर इकलौती बहन है वसंती बहन और सबसे छोटे भाई है पंकज मोदी। ये सब मोदी जी का परिवार है, लेकिन फिर भी मोदी जी कह रहे हैं कि हमारा परिवार ही नहीं है। इनफैक्ट आपको बता दें कि PM Modi के जो भाई हैं प्रहलाद मोदी समेत उनके चार लोग परिवार के घायल हो गए थे, एक्सीडेंट हो गया था। जी हाँ, लेकिन मोदी जी इस परिवार से भी मिलने नहीं आए, अपने भाई के परिवार से। एक्सीडेंट तब हुआ था, तब भी मोदी जी नजर नहीं आए कि हाँ चलो भैया मिलने जा करके। तो ये सब मोदी जी का परिवार है, लेकिन फिर भी मीडिया कैसे छुपाती है। मोदी के छोटे भाई प्रहलाद मोदी की कार में एक्सीडेंट हो गया था, बहू बेटे समेत पांच लोग घायल हो गए थे और तब भी मोदी जी जो है नहीं आए थे उस वक्त भी मिलने के लिए। ये सब कुछ होने के बावजूद भी प्रधानमंत्री कहते हैं कि मेरा कोई परिवार नहीं है। उनका खुद का भाई खुद कहते हैं कि मोदी जी कभी आते नहीं है परिवार के लोगों से मिलने के लिए। ये मेरे शब्द नहीं है, मोदी जी के प्रहलाद जो भाई हैं उनके शब्द हैं कि उनका परिवार संग कभी भी जुड़ाव नहीं रहा। लेकिन अब कहते हैं 140 करोड़ देशवासी मेरा परिवार है, मेरा घर है, मेरा ये है, मेरा वो है, मैं उनके लिए काम करता हूँ। कम से कम बख्श दीजिए मोदी जी अब ये सब कुछ कहना, क्योंकि देश की जनता जानती है कि सत्य क्या है। चुनावी मुद्दों पर बात कीजिए, जनता के मुद्दों पर बात कीजिए कि जनता को क्या चाहिए, जनता कितनी परेशान है, कितनी महंगाई है, इस पर बात कीजिए। ये परिवार, ये फलाना ढिमकाना छोड़ दीजिए उन राजनीतिक दलों को, वो क्या कह रहे हैं। आप अगर सचमुच में देश के लिए भला कर रहे हैं तो देश के मुद्दों पर बात कीजिए, देश के लिए बात कीजिए। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।